हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है सारे बच्चे अच्छे होंगे। तो देखिए बच्चों, जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने एक वीडियो बताया था आपको, इसमें केवल तेज दिमाग वालों के लिए है ना। आपको याद होगा मैंने पीछे बताया था, नहीं याद हुआ है तो चलिए आप मेरे साथ देख लीजिए। मैंने बताया था एक ऐसा क्वेश्चन आप बताइए जो कि आपका तेज दिमाग से बता सकते हैं, जिसमें कि एक नंबर है जिसमें कि one plus four equal to five, यानी पाँच, एक धन चार बराबर पाँच, दो धन पाँच बराबर बारह, तीन धन छः बराबर इक्कीस, तो छः धन नौ बराबर क्या होगा? हम्म तो आपका जवाब देने के लिए मैंने कहा था कि जो तेज दिमाग वाले होंगे वो बच्चे देंगे। तो कुछ लोगों ने कमेंट किया, कुछ लोगों ने नहीं किया। तो मैं बता रही थी आपको, पिछले वीडियो में बताई थी कि मैं इसका जवाब बताऊंगी, तो आज मैं जवाब लेके आ गई हूँ। देखिए इसका जवाब ये हुआ बच्चों, बहुत ध्यान से समझिए क्वेश्चन को। ऊपर जो लिखा है कि एक धन चार बराबर पाँच, एक धन चार बराबर पाँच तो ठीक है, उसके बाद जो लिखा है सोच सकते हैं आप कि दो धन पाँच बराबर बारह कैसे आया, है ना। सोचना चाहेंगे ना आप, एक दो धन पाँच बराबर बारह कैसे आया, पता चला आपको? नहीं पता चला, मैं बता रही हूँ। देखिए ऊपर जो हम एक धन चार बराबर पाँच किए हैं, यानी कि one plus four equal to five, उसको भी नीचे काउंट कर दिए हैं, तो इस तरह से बारह आ गया। दो धन पाँच बराबर कैसे, एक धन चार को मिलाएंगे तो पाँच हो गया, और दो धन पाँच को मिलाएंगे तो यानी कि पाँच और इसमें का दो सात और आगे प्लस पाँच, इसको लेके हो गया बारह, यानी कि two plus five equal to twelve. ठीक है, अब देखिए उसी तरह से नीचे भी आ जाइए तीसरे लाइन में, देखिए ट्वेल्व है ना, यानी बारह हो गया जो, तो बारह में से नीचे की लाइन जोड़िए आप, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, इसको इंग्लिश में कह सकते हैं ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन और six twenty one, twenty one हो गया ना। अब आगे जो सिक्स प्लस नाइन बचता है, जब ट्वेंटी वन में सिक्स काउंट करिए, ओके, तो ट्वेंटी वन में जब सिक्स काउंट करेंगे तो ट्वेंटी वन और सिक्स कितना होगा, ट्वेंटी वन और सिक्स हो गया ट्वेंटी सेवन। अब ट्वेंटी सेवन और नाइन को काउंट करिए, ट्वेंटी सेवन को twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, यानी कि छत्तीस हो गया। ठीक है, तो अगला नंबर हमारा हो गया इक्कीस और छः सत्ताईस, सत्ताईस और नौ छत्तीस। ठीक है, तो इस तरह से इसका नंबर सही आंसर है हमारा थर्टी सिक्स, यानी कि छत्तीस। ठीक है, आप समझ रहे हैं ना, उम्मीद है सीख गए होंगे। चलिए तो इसी तरह का मैं अगली बार दूसरी भी बताने वाली हूँ, इससे दिमाग आपका बढ़ता है। इस तरह के क्वेश्चन आपको बच्चों को बार बार करना चाहिए। ठीक है, जितना ज़्यादा दिमाग खर्च करेंगे ना, माइंड खर्च होता है तो माइंड बढ़ता भी है। ठीक है, अब इन्हीं बातों से वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिए, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर लीजिए और पढ़ाई से रिलेटेड कोई बात पूछनी हो तो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। आप सब बहुत ख्याल रखिए। Please take care, bye bye.